नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Hyundai Venue S turbo petrol DCT variant को, जो कि आता है ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस करना, ताकि आपको हमारे हर एक नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो वेन्यू जो है पेट्रोल और डीजल में अवेलेबल है और ये जो सामने आप वेरिएंट देख रहे हैं, ये आता है one litre three cylinder B S six petrol engine के साथ। और यहाँ पे आपको टोटल तीन साल और अनलिमिटेड किलोमीटर तक की वारंटी इसके साथ मिलती है। अब हम बात करेंगे इसके कीमत की तो इसकी एक्स शोरूम प्राइस है 9.67 लाख रुपीस और ऑन रोड ये आपको मिल जाएगी लगभग 11.24 लाख रुपीस तक। और ये आती है टोटल एट कलर्स में, जिन्हें आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। तो चलिए अब देखते हैं इस गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल को। तो यहाँ पे दी है इसकी बिगर ग्रिल, बीच में आपको मिलेगा Hyundai का लोगो, साइड में दिए हैं टर्निंग इंडिकेटर्स और नीचे की तरफ आपको मिल जाएंगे हैलोजन हेडलैम्प। इसमें आपको फॉग लैम्प का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये रही इसकी सेकेंडरी ग्रिल। अब हम देखेंगे इसके बोनट को, तो इसके ऊपर भी आपको थोड़े से पैटर्न्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे दिए हैं दो वाइपर, दो वॉशर के साथ और रूफ के ऊपर आपको थोड़े से पैटर्न्स देखने को मिलेंगे। रूफ रेल्स का ऑप्शन भी अवेलेबल है। ए पिलर दिया है पूरा ब्लैक पियानो फिनिश में। ओ आर वी एम्स आपको मिल जाएंगे बॉडी कलर में। साइड में दिए हैं इसके टर्निंग इंडिकेटर्स और यहाँ पे दी है डी सी टी की बैजिंग। इसमें आपको 15 इंचेस के स्टील व्हील्स मिलते हैं व्हील कैप के साथ और इनकी टायर साइज़ है 195 बाई 65 आर फिफ्टीन की। व्हील बेस आपको मिलता है 2500 एम एम का और ग्राउंड क्लियरेंस दिया है 195 एम एम का। डोर हैंडल्स दिए हैं बॉडी कलर में। बी पिलर मिलेगा पूरा ब्लैक्ड आउट। चलते हैं पीछे की तरफ तो सी पिलर दिया है बॉडी कलर में और यहाँ पे जो क्रोम का इस्तेमाल किया गया है वो एक्चुअली एक्सेसरी का पार्ट है, तो ये आपको गाड़ी के साथ नहीं मिलेगा। इसके अलावा इसके जो डायमेंशंस है वो आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। तो चलिए अब देखते हैं इस गाड़ी की बैक साइड प्रोफाइल को। तो शुरुआत करते हैं इसके रूफ से। तो यहाँ पे दिया है इसका एंटीना, फिर दिया है हाई माउंट स्टॉप लैम्प और रियर में आपको डीफॉगर मिलेंगे, लेकिन वाइपर वॉशर नहीं दिए हैं। नीचे की तरफ दिया है Hyundai का लोगो और वेन्यू की बैजिंग और यहाँ पे दिए हैं इसके टेल लैम्प। ये आते हैं टर्निंग इंडिकेटर और बैक साइड फॉग लैम्प के साथ। नीचे की तरफ आपको मिल जाएंगे इसके रिफ्लेक्टर्स। सेफ्टी में दिए हैं दो रियर पार्किंग सेंसर्स। और सस्पेंशन की अगर बात करें तो फ्रंट में लगा है मैकफर्सन स्ट्रट और रियर में लगा है कपल टॉर्शन बीम एक्सल। इसमें आपको फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स ऑफर किए गए हैं।
तो चलिए अब ओपन कर लेते हैं इसके बूट लीड को। तो यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक टेलगेट रिलीज़ का ऑप्शन मिलेगा और टोटल 350 लीटर्स का बूट स्पेस ऑफर किया गया है। इसके अलावा इसका जो स्पेयर टायर है वो भी आपको 15 इंचेस का ही मिलेगा। और इसी के ऊपर दी है इसकी टूल किट। बूट लिड को बंद करने के लिए ऊपर की तरफ आपको ग्रैब हैंडल का ऑप्शन भी मिलता है। ये रही इस गाड़ी की को ड्राइवर साइड प्रोफाइल। यहाँ पे आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाएगी 45 लीटर्स की। इसके साथ आपको रिमोट की मिलती है, तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे लॉक अनलॉक और बूट लिड को ओपन करने के लिए ऑप्शंस। अब ओपन कर लेते हैं इसके डोर को। तो ये रहा इसके डैशबोर्ड का लुक। सिंगल टोन में आपको डैशबोर्ड मिलता है, पूरा ब्लैक कलर में। डोर के ऊपर आपको मिल जाएगा map pocket, one litre bottle holder, उसके बाद स्पीकर। ऊपर की तरफ दिया है ओ आर वी एम का कंट्रोल, आप इसे रिट्रैक्ट कर सकते हो, फोल्ड करने का ऑप्शन नहीं दिया है। फिर दिया है window lock unlock, car lock unlock और चारों पावर विंडोज़ के control driver side auto down option के साथ। यहाँ पे दिया है inside door handle fixed handrest के ऊपर। इसके अलावा दिया है डोर लीवर, इसी के साथ दिया है लॉक अनलॉक का ऑप्शन। यहाँ पे आपको एक ट्विटर भी मिलेगा। उसके बाद दिया है इसका ओ आर वी एम। अब देखते हैं इसके पेडल्स को। तो यहाँ पे डेड पेडल का ऑप्शन भी अवेलेबल है। ऊपर की तरफ मिलता है इंजन बे को ओपन करने के लिए लीवर। इसके सीट को आप फॉरवर्ड और बैकवर्ड मैन्युअली एडजस्ट कर पाओगे। नीचे की तरफ दिया है फ्यूल लीड को ओपन करने के लिए लीवर। इसके सीट में आपको बैक एडजस्ट का ऑप्शन मिलता है, लेकिन हाइट एडजस्ट का कोई भी ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। ये रही इसकी फैब्रिक अपॉल्स्ट्री। सीट की क्वालिटी आपको काफ़ी प्रीमियम मिलेगी। इसके अलावा फ्रंट में जो हेडरेस्ट है वो आपको एडजस्टेबल मिलेंगे। डैशबोर्ड का लुक आप देख सकते हो। ये रही ड्राइवर साइड एसी वेंट, इसे आप यहीं से ऑन ऑफ भी कर सकते हो। नीचे की तरफ आपको मिलेगा ट्रैक्शन कंट्रोल। फिर दिया है ब्राइटनेस को एडजस्ट करने के लिए स्विच और सबसे लास्ट में दिया है हेडलैम्प बीम एडजस्टर। इसमें आपको एनालॉग डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जो शो करेगा trip meter, average fuel consumption, average speed, distance to empty, digital clock, low fuel and door ajar warning. और सबसे बढ़िया बात, ये आता है एनालॉग टैकोमीटर के साथ। तो चलिए अब देखते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील को। तो सबसे पहले मैं ऊपर से नीचे तक पूरा स्टीयरिंग व्हील आपको दिखा देता हूँ। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स की अगर बात करें तो लेफ्ट साइड में आपको मिल जाते हैं मीडिया और फ़ोन के कंट्रोल्स, तो यहीं से आप वॉइस नेविगेशन भी कर सकते हो। बीच में दिया है Hyundai का लोगो और इसके ठीक नीचे लिखा है इसके एयरबैग के बारे में। दूसरी साइड में आपको मिल जाएंगे आपके एम आई डी के कंट्रोल्स। अब देखते हैं इसके टॉगल्स को। तो राइट साइड में आपको मिल जाएंगे लाइट और इंडिकेटर के कंट्रोल्स और वहीं पे लेफ्ट साइड में आपको मिल जाएंगे आपके वाइपर और वॉशर के कंट्रोल्स। अब देखते हैं इसके सेंटर कंसोल को।
इसमें आपको टू डिन का इंडैश म्यूज़िक सिस्टम मिलता है, जो सपोर्ट करेगा यूएसबी, ऑक्स, ब्लूटूथ और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स को। इसमें आप MP3 और एफएम रेडियो भी प्ले कर सकते हो। इसके साइड में दी है एसी वेंट्स और यहाँ पे आपको मिलेगा हज़ार्ड लाइट का स्विच। इसी के नीचे आपको मिल जाएंगे एसी और हीटर के सेवरल कंट्रोल्स। यहाँ पे दिया है एक यूएसबी और इसी के साइड में दिया है एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट। नीचे की तरफ आपको एक कन्वीनियंस स्पेस भी मिलेगा। और ये रहा इसका seven speed DCT automatic gear box with reverse. यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक मिलेगा, साइड में दिए हैं दो कप होल्डर्स। उसके बाद आपको मिलेगा इसका आर्म रेस्ट। यहाँ पे सॉफ्ट टच मटेरियल का यूज़ किया गया है। तो देखा जाए तो काफ़ी डीप स्पेस आपको इसके अंदर मिलता है। इसके अलावा इसके सीट की जो कुशनिंग है वो काफ़ी बढ़िया है। और कुछ इस तरह से दिखाई देता है सामने के डोर का लुक। और फ्रंट में भी आपको अच्छा खासा लेग रूम मिल जाता है। अब ओपन कर लेते हैं इसके ग्लव बॉक्स को। तो यहाँ पे आपको डिसेंट स्पेस मिल जाएगा। कूलिंग का ऑप्शन भी अवेलेबल है। ऊपर की तरफ आपको एक छोटा सा स्पेस मिलेगा। यहाँ पे लिखा है इसके एयर बैग के बारे में और ये रही इसकी को ड्राइवर साइड एसी वेंट। ऊपर की तरफ दिया है इसका ग्रैब हैंडल। चेक करते हैं को ड्राइवर साइड सनवाइज़र को। तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर मिल जाएगा। मिडल में आपको मिल जाएगा इसका माइक। यहाँ पे आपको डे नाइट एडजस्टेबल IRVM मिलेगा। चेक करते हैं ड्राइवर साइड सनवाइज़र को। तो इसमें आपको वैनिटी मिरर तो नहीं मिलेगा, लेकिन टिकट होल्डर दिया है। अब चलते हैं इस गाड़ी के बैक सीट पे। तो ओपन कर लेते हैं इसके डोर को और ये रहा इसका इनसाइड स्पेस। रियर में आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलेंगे और यहीं से इसका पार्सल ट्रे भी विजिबल है, तो आप इसे भी बड़े आराम से एक्सेस कर पाओगे। डोर का लुक भी मैं आपको दिखा देता हूँ। डोर के ऊपर आपको मैप पॉकेट नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे दिया है one litre bottle holder, speaker, ऊपर की तरफ दिए है रियर पावर विंडोज़ के कंट्रोल, फिक्स्ड हैंडरेस्ट के ऊपर आपको मिलेगा इनसाइड डोर हैंडल और यहाँ पे चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी दिया है। ये रहा इसका डोर लीवर। तो चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो यहाँ पे मेरी जो हाइट है वो है फाइव फीट एट इंचेस और सामने का सीट फ़िलहाल मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्टेड है। फिर भी मुझे जो लेग रूम मिल रहा है वो आप देख सकते हो। चेक करते हैं अंडर थाई सपोर्ट, तो वो भी आपको बेस्ट मिलेगा। मिडल में आपको मिल जाएंगे रियर एसी वेंट्स और यहाँ पे रियर पैसेंजर्स के लिए एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी मिलेगा। इसके अलावा नीचे की तरफ जो हम्प है उसकी साइज़ भी आप देख सकते हो। और कुछ इस तरह से दिखाई देता है इसके बैक सीट से इसके डैशबोर्ड का लुक। अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के सेफ्टी की।
तो सेफ्टी में आपको मिलती है दो air bags, seat belt warning, ABS with EBD, engine immobiliser, keyless central locking, speed sensing auto door lock, child safety lock, rear seat belts, front seat belts with pretensioners and load limiters, vehicle stability control, hill assist, traction control system और रियर पार्किंग सेंसर्स। अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन की। तो इसमें आपको मिलता है one litre three cylinder BS6 turbo petrol engine, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 118 bhp की 6000 आरपीएम पे, और आपको मैक्सिमम टॉर्क मिलता है 172 न्यूटन मीटर का 1500 आरपीएम पे। इसमें आपको माइलेज मिल जाएगा 18.15 किलोमीटर पर लीटर तक का। और अगर बात करें ट्रांसमिशन की तो ये अवेलेबल है seven speed DCT automatic gear box के साथ में। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आ गई होगी। ऐसे ही नए वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि आपको हमारे हर एक नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।